Hello friends, welcome this channel. आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही डिलीशियस और टेस्टी मावे की barfi की recipe शेयर करने वाली हूँ, जिसे हम सिर्फ एक कप मावे से बनाएंगे और बनाने में सिर्फ 10 से 15 मिनट टाइम लगेगा। तो मावे से बनी कोई भी मिठाई हो, चाहे पेड़ा हो, barfi, बच्चे बड़े सभी को पसंद आते हैं। चलिए रेसिपी को देख लेते हैं। यहाँ पर मैंने कटोरी से मेजर किया है। अगर मेजरमेंट सही रहेगा तो रेसिपी भी एकदम परफेक्ट बनेगी, तो मेजरमेंट अच्छे से कीजिएगा। तो एक कटोरी मैंने mawa लिया है, ये मेरा घर का बना हुआ mawa है, आप चाहे तो बाज़ार का भी ले सकते हैं। अभी इसे मैं साइड में रख देती हूँ। यहाँ पर गैस ऑन करके कढ़ाई चढ़ा दिया है। उसको अच्छे से गर्म करने के बाद उसमें एक chhota chammach मैंने घी डाला हुआ है। अभी घी अच्छे से गर्म हो गया है तो सारे मावे को घी के अंदर डाल दूँगी। फ्लेम को मीडियम कर लेना है इस स्टेज पर और कलछी से लगातार चलाते रहना है। तो देखिए मैंने फ्रिज से निकाल कर इसमें डाला हुआ है, तो थोड़ा सा गर्म होगा ना तो mawa पिघल जाएगा। तो इसी तरीके से चलाते हुए आप देखिएगा कि दो मिनट के बाद मेरा mawa जो है घी छोड़ने लगा है। अभी इसका थिकनेस भी बढ़ता जाएगा। तो देखिए तीन से चार मिनट हो गया है, mawa मेरा थिक होता जा रहा है और कलर भी चेंज हो गया है। तो अभी इस स्टेज पर फ्लेम को लो कर देना है। इसमें एक bada chammach मैंने Milk Powder ऐड किया है। Milk Powder नहीं है तो आप इस जगह मलाई का भी यूज कर सकते हैं। दोनों चीज़ों को अच्छे तरीके से कलछी के पिछले हिस्से से पहले मिक्स कर लूँगी लो फ्लेम पर। अच्छे से मिक्स हो जाने के बाद मैंने यहाँ पर सेम चम्मच से दो चम्मच रूम टेम्परेचर पर दूध डाला हुआ है। घर का जो नॉर्मल सा मिल्क है वही दूध डालने से इसका टेक्सचर एकदम सॉफ्ट हो जाता है और इसका टेस्ट भी चार गुना बढ़ जाता है। उसके बाद दूध के साथ भी इसको अच्छे से चलाते रहेंगे। कलछी को चलाते रहना, छोड़ना नहीं है, नहीं तो ये कढ़ाई में पकड़ लेगा। अभी मैं एक चम्मच chhota chammach से घी ऐड कर दूंगी, क्योंकि मुझे लग रहा था कि ये कढ़ाई में चिपक ना जाए, इसीलिए। तो अच्छे तरीके से सभी को पकाते हुए मेरा लगभग छः से सात मिनट हो गया था और ये देखिए मिक्सचर रेडी है। अभी फ्लेम को ऑफ करके इसको ढक देंगे थोड़ा सा ठंडा करने के लिए। जब तक ये ठंडा हो रहा है तब तक मैंने यहाँ पर जिस कटोरी से mawa को मापा था उसी कटोरी से adha katori चीनी ले लेंगे। जितना mawa है उससे आधी चीनी लेनी है। उसमें दो इलायची डालकर मैं इसको पीस ली हूँ और ये देखिए ये भी हल्का सा ठंडा हो गया है, तो इसमें मैं चीनी ऐड करूँगी। वैसे तो ये मेजरमेंट परफेक्ट है, अगर आपको थोड़ा कम पसंद है मीठे में तो आप कम ज़्यादा यहाँ पर कर सकते हैं, आप अपने हिसाब से। तो चीनी को डालकर अच्छे तरीके से मैं मिक्स कर लूँगी मिक्सचर के अंदर। और ये देखिए एकदम परफेक्ट मिक्सचर मेरा रेडी है। अभी भी ये गर्म है, थोड़ा इसको ठंडा कर लेती हूँ, छोड़ देती हूँ दस से पंद्रह मिनट के लिए। उसके बाद देखिए यहाँ पर मैंने एक प्लेट पर इसको फैला लिया है।
अब ऊपर से मैं अपने पसंद का ड्राई फ्रूट पिस्ता और काजू को बारीक बारीक कट करके डाल दिया है। आपको जो ड्राई फ्रूट्स पसंद है डालिए, नहीं पसंद है स्किप कर दीजिए। ऐसे भी ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। उसके बाद मैंने इसे फ्रिज में आधे घंटे के लिए रख लिया था ताकि जल्दी से ये सेट हो जाए। आधे घंटे के बाद ये देखिए सेट हो गया है तो मैं इसे बर्फ़ी की तरह कट कर लेती हूँ। आप चाहे तो अपने पसंद का चौकोर शेप भी दे सकते हैं या फिर आप इसे हाथों से गोल गोल भी बना सकते हैं। आपकी जैसी मर्ज़ी उस तरीके से इसे शेप दे सकते हैं। तो मैं बस ऐसे ही बर्फ़ी की तरह कट कर लेती हूँ। तो आपने देखा ना ये बनाना कितना आसान है। बस एक कप मावे से इतना सारा बर्फ़ी बन के रेडी हो गया है और बाज़ार से लाख गुना हेल्दी भी है, टेस्टी भी है और आ, कम खर्चे भी लगते हैं। तो बच्चे बड़े सभी को ये बहुत पसंद आएंगे। आप भी इसे बनाकर ट्राई ज़रूर कीजिएगा और वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज़ एक कमेंट कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। जो फ्रेंड्स मेरे चैनल पर न्यू हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि जब भी मैं कोई वीडियो डालूँ नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, thanks for watching, अल्लाह हाफिज़।